अच्छा, मतलब अभी कितने अकाउंट को इंस्टाग्राम और फेसबुक अगर मिला दे तो कितने अकाउंट को अभी आप मैनेज करते हैं, और Bhojpuri में ही करते हैं कि और जगहों पे भी करते हैं?
अगर मैं राउंड ऑफ करूं तो अप्रॉक्स थाउजेंड प्लस चले जाएंगे, ठीक है।
आप ये बताइए कि फेक कॉपीराइट स्ट्राइक कोई कैसे दे देता है? मतलब मेरा वीडियो है, मेरी वीडियो पे हम ही को फेक कॉपीराइट स्ट्राइक दे देता है, तो मतलब ये होता कैसे है, और अगर कोई दे देता है तो इसका सॉल्यूशन क्या है, हम मतलब कैसे अपना ये कर सकते हैं, मतलब बचाव कर सकते हैं और उसको सज़ा दिलवा सकते हैं। अच्छा, सी एम एस के बारे में बहुत ज़्यादा सुनते हैं, अभी तक हम सी एम एस यूज़ तो नहीं करते हैं, लेकिन बहुत सारे मतलब अस्सी से नब्बे परसेंट लोग को देखते हैं कि सी एम एस यूज़ करते ही करते हैं। तो इसको ज्वाइन करने से पहले किन किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए और कितना इंपॉर्टेंट है एक क्रिएटर के लिए ज्वाइन करना। आप ये बताइए कि फेक कॉपीराइट स्ट्राइक कोई कैसे दे देता है? मतलब मेरा वीडियो है, मेरी वीडियो पे हम ही को फेक कॉपीराइट स्ट्राइक दे देता है, तो मतलब ये होता कैसे है, और अगर कोई दे देता है तो इसका सॉल्यूशन क्या है, हम मतलब कैसे अपना ये कर सकते हैं, मतलब बचाव कर सकते हैं और उसको सज़ा दिलवा सकते हैं।
नमस्ते, प्रणाम। और सबसे पहले आप सभी दर्शकों को जो भी इस वीडियोस को देख रहे हैं, चैनल के माध्यम से देख रहे हैं, तो पहले राजन मुकुट जी के चैनल को सब्सक्राइब करें और पेज पे अगर है तो उसको फॉलो करें और लाइक करें। जैसा कि मेरा नाम सुमित है, Mahitech C M S private limited company है, उसका मैं फाउंडर हूँ और ख़ास करके हम लोग फेसबुक और इंस्टाग्राम के लिए काम करते हैं। तो मैं आपको धन्यवाद देना चाहूँगा कि आपने कीमती समय निकाल करके आप हमारे साथ कुछ पल बिता रहे हैं। और मैं आपको बताना चाहूँगा कि देखिए क्या होता है कि Bhojpuri की अगर बात करें, Bhojpuri इंडस्ट्री की, मैं बाय फेस कभी मैं एज जिसको बोलते हैं कि मैं कवर नहीं करता, कभी हम लोगों का शो अप नहीं होता है। हम लोग वर्क में बिलीव करते हैं और रिजल्ट देते हैं, that's it. उससे ज़्यादा क्योंकि हम कोई स्टार नहीं है कि हमारे फेस को लोग देखें तो हमें पसंद करें। हमारा काम है हमारे काम को लोग देखें और काम को पसंद करें, ताकि आप जैसे लोग सभी लोग जुड़ सकें।
अच्छा, मतलब अभी कितने अकाउंट को इंस्टाग्राम और फेसबुक अगर मिला दे तो कितने अकाउंट को अभी आप मैनेज करते हैं, और Bhojpuri में ही करते हैं कि और जगहों पे भी करते हैं?
देखिए पर्टिकुलरली अभी हमारे पास Bhojpuri लैंग्वेज भी है, कुछ बॉलीवुड भी है।
हम्म
अगर मैं राउंड ऑफ करूं तो अप्रॉक्स थाउजेंड प्लस चले जाएंगे, ठीक है।
हम्म
खास करके Bhojpuri के जितने भी जाने माने राइटर हैं, चाहे म्यूज़िक डायरेक्टर हैं, चाहे सेलिब्रिटीज़ हैं, चाहे एक्ट्रेस हैं, आ, सभी को हम लोग as a social media services जो है प्रोवाइड करते हैं और मैनेज करते हैं।
हम्म हम्म। अच्छा, तो फेसबुक का आपने जहाँ तक बात किया, तो मेरा सबसे पहला सवाल ये होगा आपसे कि फेसबुक को लेके लोग बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हैं। कभी वो वीडियो डालते हैं तो अनओरिजिनल हो जाता है, तो कभी वीडियो डिलीट हो जाता है, तो कभी ऐसा होता है कि मोनेटाइजेशन हो गया, डिसेबल हो गया, मतलब बड़ा परेशान रहते हैं लोग। तो आप एक ऐसा वे बताइए कि लोग अपलोड करें और ये सब झंझट में ना पड़े, वो वीडियो अपलोड करें, उनका मोनेटाइज हो जाए और वो जिस मकसद से वीडियो अपलोड कर रहे हैं वो मकसद पूरा हो जाए। या फिर अगर गलतियाँ हो जाती हैं, अगर मोनेटाइजेशन डिसेबल हो जाता है या फिर ऐसा कोई प्रॉब्लम हो जाता है, तो उसके लिए क्या करना चाहिए ये आप बताइए।
देखिए, बिल्कुल सही क्वेश्चन किया आपने। पहली बात क्या होता है ना कि यहाँ पे सब लोग कंपेयर करते हैं।
हम्म
कंपेयर मीन्स क्या होता है कि अरे मेरा वीडियोस तो यूट्यूब से उठाया हुआ है, ये तो मेरा ही है, मैं अपने फेसबुक पे यूज़ कर सकता हूँ।
हम्म
अगर इसका रिप्लाई हमारा टीम बोलता है कि नहीं सर आप फ्रेश वीडियोस फेसबुक पे डालें, यूट्यूब पे बाद में डालें, तो लोग कहते हैं नहीं दूसरा पर्सन तो डाल रहा है, उसका पेज का तो कुछ हो ही नहीं रहा, मेरा क्यों हो रहा है।
हम्म
ठीक है। तीसरा बात यह होता है कि फेसबुक की कुछ क्राइटेरिया होती है, उसके कुछ रूल्स होते हैं, वो खास करके कम्युनिटी उसका गाइडलाइंस है वो बहुत ही स्ट्रांग है। जैसे मर्डरर हो गया, ड्रग्स हो गया, फायर्ड हो गया, ठीक है, किडनैपिंग हो गया, इन सब चीज़ों को अगर ज़रा सा भी कुछ भी अगर सेंसिटिव उसको दिखता है तो वो पहली बात कि उसको ब्लॉक करता है।
हम्म हम्म
अनओरिजिनल कंटेंट, जैसे आपने बोला कि बहुत सारे यूजर इस प्रॉब्लम को फेस करते हैं कि अनओरिजिनल का इश्यूज आ गया।
हम्म
अनओरिजिनल का मीन्स क्या होता है कि जैसे आपका एटी परसेंट लोग क्या करते हैं कि यूट्यूब से वीडियोस उठा करके कॉपी पेस्ट करते हैं, अपलोड करते हैं।
यूट्यूब से सीधे अपलोड कर दिया,
आपको बता दें कि क्या होता है कि लोग कॉपी पेस्ट करते हैं। अगर आपका ही वीडियो यूट्यूब पे है तो उसका एक तरीका होता है एडिट करने का, उसका एक फॉर्मा होता है, आप उसके हिसाब से आप उसको एडिट कीजिए, उसमें कुछ चेंजेस कीजिए। जो म्यूजिक है आपको लगता है कि आपका ही म्यूजिक है, मगर वो कहीं ना कहीं ओ टी टी पे, ओ टी टी प्लेटफॉर्म पे उसका क्लेमिंग लगा हुआ है, तो वो क्या करता है कि यूट्यूब का जो I P teams होता है वो उस चीज़ को वो सर्च करता है, वो देखता है, वो जहां मैच किया उसके क्लाउड बेसिस पे जहां मैच किया तो लगा कि भाई ये तो ऑलरेडी कहीं और की कोई ऑनर है जो इस चीज़ को यूज़ कर रहा है, आप उसका कॉपी पेस्ट कर रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म
ये यूट्यूब चाहे फेसबुक को नहीं पता है कि ये आप ही उसके ऑनर हो।
हम्म
उस चीज़ के लिए आपको पहले फ्रेश कंटेंट बनाने होंगे, फ्रेश वीडियोस उसके तरीके से एडिट करने पड़ेंगे, ठीक है।
हम्म
वॉयलेंस जितने भी कैटेगरीज, अगर पिक्चर हो गया या इंटरटेनमेंट हो गया, कॉमेडी, जिस एक्स वाई जेड कुछ भी हो गया, उसमें से या तो ब्लर करना पड़ेगा या तो बीप यूज़ करना पड़ेगा।
हम्म हम्म
तो according to the according to the जो फेसबुक की रूल कैटेगरीज है उस चीज़ को फॉलो करके डालिए, कभी अनओरिजिनल के इशूज नहीं आएगा।
अगर मोटे मोटे तौर पे समझाने की अगर जनता को कोशिश की जाए तो यहाँ पे ये कहा जा सकता है कि यूट्यूब के लिए अलग वीडियो एडिट कीजिए, फेसबुक के लिए अलग कीजिए।
करेक्ट,
दूसरा चीज़ ये हो जाएगा यहाँ पे कि अगर आप ऐसा सेंसिटिव टॉपिक पे वीडियो बनाते हैं जिसमें गाली गलौज है, मर्डर को दिखाया गया है, चाहे इस तरीके का कोई भी ऐसा चीज़ जो सोशल मीडिया पे नहीं होना चाहिए, तो या तो उसमें ब्लर लगाइए या फिर बीप लगाइए, उसके बाद ऐसा कोई समस्या होगा नहीं।
बिल्कुल कभी नहीं होगा।
अच्छा, अगर हो जाए, गलती तो कर दिए, तब इसका सॉल्यूशन क्या है?
देखिए, अगर हो जाता है तो उसका एक रिक्वेस्ट फॉर्म आता है, ठीक है, रिक्वेस्ट फॉर्म आता है।
हम्म
जब कम्युनिटी गाइडलाइंस के आपको जब नोटिफिकेशन आएगा तो वहाँ एक रिक्वेस्ट फॉर्म आता है, पर्टिकुलर उस वीडियोस को लिंक को कॉपी पेस्ट किया जाता है, वहाँ पे रिक्वेस्ट फॉर्म होता है। अब वहाँ से आप अपील कर सकते हैं। मैनुअली फेसबुक टीम इस चीज़ को रिव्यू करेगा, आइडेंटिफाई करेगा, अगर वो ज़्यादा सेंसिटिव नहीं हुआ तो उस चीज़ को वो रिलीज़ कर देंगे।
अच्छा, अगर मतलब कि आप गलती किए हैं, मतलब यहाँ पे आप समझा जा सकता है कि अगर आप गलती किए हैं तो आपको जेल जाना पड़ेगा। उसी तरह फेसबुक पे अगर आप गलती किए हैं तो मोनेटाइजेशन डिसेबल सहना पड़ेगा अगर आप गलती किए हैं तो।
बिल्कुल करेक्ट।
आप ये बताइए कि Fake Copyright स्ट्राइक कोई कैसे दे देता है? मतलब मेरा वीडियो है, मेरी वीडियो पे हम ही को Fake Copyright स्ट्राइक दे देता है, तो मतलब ये होता कैसे है और अगर कोई दे देता है तो इसका सॉल्यूशन क्या है, हम मतलब कैसे अपना ये कर सकते हैं, मतलब बचाव कर सकते हैं और उसको सज़ा दिलवा सकते हैं?
देखिए, बात आप यूट्यूब की अगर कर रहे हैं तो यूट्यूब का फेक क्लेमिंग तो लोग सेवेंटी परसेंट तक यूज़ करते हैं, लेकिन उसके भी कुछ पॉलिसीज़ होते हैं।
हम्म हम्म
अगर वो एक्सेप्ट कर लिया, वो उसने रिकाउंटर कर दिया, तो डेफिनेटली वो क्या होता है, आगे वाले का चैनल डिसेबल हो जाता है।
हम्म मतलब जो Fake Copyright स्ट्राइक दिया है।
जो फेक Fake Copyright स्ट्राइक दिया है उसका चैनल डिसेबल हो जाता है।
हम्म
अब बात करते हैं लीगल एक्शन की, ठीक है, लीगल कानूनी, तो उसके टर्म्स एंड पॉलिसीज होता है कॉपीराइट सेक्शन का।
हम्म
कॉपीराइट सेक्शन में जा करके वहाँ पे direct as a online claim generate कीजिए और उन पे फाइल काउंटर कीजिए।
अच्छा, मतलब फाइल काउंटर करना होगा। अच्छा, ये Fake Copyright स्ट्राइक मिलता कैसे है किसी को? मतलब मेरा वीडियो हमको कैसे मिलता?
नहीं, देखिए क्या होता है कि Fake Copyright मल्टीपल वे से लोग देते हैं।
हम्म हम्म
कोई म्यूज़िक पे देता है, कोई लिरिक्स पे देता है, कोई ग्राफिक पे देता है, कोई कॉपी कंटेंट पे देता है। तो वो डिपेंड करता है कि आगे वाला आप पे जो फेक कॉपीराइट या स्ट्राइक दे रहा है वो किस वे में दे रहा है।
हम्म
फेसबुक में लोग कॉपी कंटेंट का अधिकतर स्ट्राइक देते हैं, फेक स्ट्राइक, कि ये मेरा कंटेंट यूज़ किया जा रहा है या मेरा म्यूज़िक यूज़ किया जा रहा है।
हम्म।
तो इस केसेस में ही मैक्सिमम हमारे पास रिपोर्ट आते हैं कि रीयूज़ कंटेंट पे विदाउट मेरे परमिशन के ये यूज़र मेरा यूज़ कर रहा है, then उसने स्ट्राइक दिया है।
अच्छा, सी एम एस के बारे में बहुत ज़्यादा सुनते हैं। अभी तक हम सी एम एस यूज़ तो नहीं करते हैं, लेकिन बहुत सारे मतलब अस्सी से नब्बे परसेंट लोग को देखते हैं कि सी एम एस यूज़ करते ही करते हैं। तो इसको ज्वाइन करने से पहले किन किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए और कितना इंपॉर्टेंट है एक क्रिएटर के लिए ज्वाइन करना है?
देखिए, पहली बात कि C M S C M S as a casual word है, वो हर किसी के मुंह से सुनिएगा, सी एम एस करवा लीजिए सब ठीक हो जाएगा, ठीक है।
hmm हम्म हम्म
चाहे आपका फेसबुक हो या यूट्यूब। अच्छा, आपने सी एम एस करवाया है क्या? तो ये बड़ा कॉमन वर्ड होता है।
हम्म
सी एम एस का मतलब होता है कंटेंट मैनेजमेंट सोर्स या सर्विस कह सकते हैं।
हम्म
इसमें ये होता है कि आपका बर्डन, मतलब यूँ समझिए कि सेवेंटी परसेंट कम हो जाता है।
हम्म
सी एम एस में जैसे मेरी कंपनी है फेसबुक, तो फेसबुक के लिए हम लोग काम करते हैं।
हम्म
तो इसमें क्या होता है कि आपका पेज हो गया, अगर आपका पेज है तो आप हमसे जुड़ रहे हैं तो आपको क्या प्रॉफिट होगा, हमें कुछ ना कुछ प्रॉफिट आपको देना पड़ेगा, तभी तभी आप मुझसे काम करवाओगे।
हम्म हम्म क्या प्रॉफिट होगा जो हमारा? हम्म
अब टेक्निकली फेसबुक में क्या होता है कि यहाँ कम्प्लीटली टेक्निकल पर्सन रिक्वायर्ड होता है, who can manage it and who can resolve the all problem accordingly. जो भी इशूज होता है, चाहे वो मोनेटाइजेशन डिसेबल हो गया, आर पी एम रेट down हो गया, पेमेंट रिलेटेड हो गया या टेक्निकल रिलेटेड हो गया।
हम्म
ये पर्सन इंडिविजुअल कभी नहीं कर पाता है।
हम्म।
इंडिविजुअल वो तब तक ही करता है जब तक उसे परेशानी नहीं होती है।
हम्म।
जब तक परेशानी नहीं हो रही है वो कहता है हाँ ठीक है मेरा चल रहा है, बहुत अच्छा चल रहा है।
हम्म।
आपको भी पता है यूट्यूब हो या फेसबुक हो, इन इन डायरेक्ट कंपनी से डायरेक्ट कोऑर्डिनेट करना बहुत ही टफ हो जाता है ना।
हम्म।
ये फ़ोन पे अवेलेबल होते हैं, चैट पे कभी कभी अवेलेबल होते हैं, ईमेल कीजिए तो जल्दी रिस्पॉन्स नहीं आता है।
हम्म।
लेकिन हम लोगों का टीम क्या होता है, टोटली एज अ एक्सपर्ट है।
हम्म।
हम लोग as a media sponsorship partner है फेसबुक का, हमारा डायरेक्ट कोऑर्डिनेशन फेसबुक से होता है, चाहे वो ईमेल रिगार्डिंग हो चाहे टेक्निकल रिगार्डिंग हो, कुछ भी हमारा ऑन स्पॉट डायरेक्ट सॉल्यूशन होता है।
हम्म। हम्म।
इस वजह से हम हमसे जुड़े हुए जितने भी मेरे क्लाइंट हैं, जितने भी as a part of the family है, तो उनको क्विक ही रेस्पॉन्स मिलता है, चाहे वो पेमेंट रिलेटेड हो, व्यूज़ रिलेटेड हो या टेक्निकल रिलेटेड हो।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उनके एक सिंपल सा वर्ड में उनको नाम दे दिया गया, सी एम एस करवा लीजिए माही टेक से, आपका काम परफेक्ट होगा।
हाँ, मतलब माही टेक के बारे में हम सुनते हैं कि बहुत ज़्यादा लोग करवाएं, इसलिए हम सोचे कि आपका इंटरव्यू ही लेते हैं कि आखिर इसके पीछे का कारण क्या है कि आप ही से लोग ये सी एम एस ले रहे हैं।
बिल्कुल, देखिए Mahi tech C M S private limited मेरी कंपनी है, ठीक है।
हम्म।
कम्प्लीटली हमारा टेक्निकल टीम है, एक्सपर्ट टीम है ऑल। हम लोग I think ये जब से मेरी कंपनी रन करी है उससे पहली बार मेरा ये फर्स्ट इंटरव्यू है आपके साथ, क्योंकि हम लोग एज अ स्वप या चाहे इंटरव्यू वगैरह में आना नहीं चाहते, हम लोग वर्क में बिलीव करते हैं।
हम्म। इसलिए तो हम आपसे इतना रिक्वेस्ट किए कि आप इंटरव्यू दीजिए, क्योंकि हम चाहते हैं ना कि जनता के सामने या फिर जो लोग देख रहे हैं उनको कुछ इन्फॉर्मेशनल चीज़ें मिले। अब ऐसा तो इंटरव्यू बहुत है, लेकिन जब लोगों को परेशानी होती है तो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं कि अब इसका सॉल्यूशन क्या होगा। तो इसका सॉल्यूशन आप है कि सी एम एस ले लीजिए, आपका सारा परेशानी मतलब सेवेंटी परसेंट तक का परेशानी दूर हो जाएगा। और अगर कोई बंदा टेक्निकल है फिर भी लेना ज़रूरत है या फिर उसको भी नहीं लेना?
देखिए टेक्निकल पर्सन है तो होता है कि पर्सन टेक्निकल है लेकिन उसके पास भी बहुत सारे काम होते हैं, बहुत सारे काम होते हैं।
हम्म।
या तो अपना पेज में ही पूरा काम निकाल दे, या तो अपना कंटेंट बनाने में काम निकाल दे, या अगर बहुत ज़्यादा एक्सपर्ट पर्सन है तो वो सेल्फ मैनेज कर ले, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि हम लोग मैनेजमेंट का ही सर्विस चार्ज लेते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
That's it.
अच्छा, तो मतलब इसका चार्ज का क्या कैसे, क्योंकि बहुत लोगों को हम परेशान भी देखते हैं, बहुत लोग ऐसा कहते हैं कि मतलब सी एम एस से मतलब ज्वाइन करके थोड़ा फ्रस्ट्रेट हैं, परेशान हैं, तो वो कैसे लोग होते हैं?
देखिए बहुत सारे मार्केट में लोग घूम रहे हैं, सी एम एस और फेसबुक के नाम पे बहुत ज़्यादा फ्रॉडिंग भी हो रहा है, पेज हैक भी कर रहे हैं, उनसे छोटी छोटी बातों पे उन्हें ना टाइमली पेमेंट मिलता है।
हम्म। हम्म।
सी एम एस मैंने करवा लिया, ना मेरा मेरा टाइम से पेमेंट मिल रहा है, ना टाइम से कोई कॉल उठा रहा है, ना रिस्पॉन्स मिल रहा है। और ये मार्केट में आप फीडबैक के लिए आप पता करोगे, अदर सोर्सेज के लिए ये सेवेंटी परसेंट कंप्लेन आते हैं कि मेरा कॉल नहीं उठता है, मेरे पेज पे पता नहीं क्या हो रहा है।
हम्म। हम्म।
ये चीज़ों में हम लोग हमेशा भी सपोर्टिव रहते हैं। आप कभी भी कॉल कीजिए, मेरा support team always twenty four into seven available रहता है, वो चाहे पेमेंट रिलेटेड हो, चाहे टेक्निकल रिलेटेड हो, चाहे कुछ भी हो।
खैर अगला सवाल ये बताइए कि मेरा भी फेसबुक पेज है, बहुत ज़्यादा ईमेल आता है कि एक सप्ताह में चार हज़ार डॉलर ले लीजिए, अठारह सौ डॉलर ले लीजिए, और इसमें बहुत लोग फंस जाते हैं। तो इसका क्या सॉल्यूशन है? कोई फंस गया तो निकल सकता है कि गया पेज?
देखिए, पहली बात कि ये जो जितने भी ईमेल होते हैं वो सारे स्पैम ईमेल्स होते हैं, as a frauding marketing emails होते हैं।
हम्म
इसमें एक एक तो बिल्कुल वैसे ईमेल्स होंगे, बिल्कुल आपको डिटेक्ट हो जाएंगे कि ये स्पैम ईमेल्स है।
हम्म
कोई कंपनी का अता पता नहीं होता है, बस दो चार कंपनी का ईमेल में ईमेल हेडर में नाम डाल देंगे कि आ, मैं नाइक से हूँ, तो मैं कैडबरी से हूँ, तो मैं यहाँ से हूँ।
हम्म हम्म
तो इस केसेस में ये होता है कि आपको बी अलर्ट होना चाहिए।
हम्म
वो आपको बहुत सारे मैसेजेस भी करेंगे, आपके वो व्हाट्सएप से कनेक्ट भी होंगे, आपको ये बताएंगे कि आ, मुझे आपके पेज का एडमिन एक्सेस नहीं चाहिए, मुझे आपसे आ, पेज का कोई भी सिक्योरिटी पैनल या ईमेल आईडी पासवर्ड की रिक्वायर्ड नहीं होती है। तो आपको ऐसा फील होगा कि अरे नहीं, जब जेन्युइन बंदा है, मुझे मुझसे ना एडमिन एक्सेस मांग रहा है ना मुझसे आईडी पासवर्ड मांग रहा है, तो मीन्स अगर ये सब बिना मांगे हुए भी अगर आ, मुझे चार हज़ार डॉलर दे रहा है एक हफ्ते का, तो ये तो मेरे लिए बहुत बढ़िया है।
जेन्युइन बंदा है। हम्म
लेकिन ये सिर्फ बातों से इंटरटेनमेंट होता है, ये आपको बेवकूफ़ बनाता है एज ऑन ईमेल्स या ऑन फेसबुक या ऑन व्हाट्सएप, जैसे भी करके आपसे कोऑर्डिनेट करके वो बेवकूफ़ बनाएगा।
हम्म हम्म हम्म
रियल इसका एजेंडा ये होता है कि एक बिजनेस मैनेजर होता है, बिजनेस मैनेजर होता है, वो आपको एक लिंक देगा, कहेगा कि सर इस लिंक पे जा करके आप अपने आप को रजिस्टर कीजिए, मुझे एक्सेस नहीं चाहिए, जो फेसबुक का ही ईमेल होगा वो आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा।
हम्म हम्म हम्म
आपको लगेगा कि ठीक है, मतलब फेसबुक मुझे ईमेल कर रहा है, that means कि वो ओरिजिनल है, फेसबुक मेरा थोड़ी अकाउंट चोरी करेगा।
हम्म
आप सबके दिमाग में ये क्वेश्चन आएगा कि फेसबुक तो मेरा अकाउंट चोरी नहीं करेगा।
हम्म हम्म
लेकिन यहाँ पॉइंट ये होता है कि वो सारे ईमेल्स के टॉपिक्स होते हैं वो सारे इंग्लिश में होते हैं, जो हर कोई पढ़ नहीं पाता। इंग्लिश बहुत कम, Bhojpuri की मैं बात कर रहा हूँ, इंग्लिश बहुत कम लोग जानते हैं कि वो क्या लिखा है क्या नहीं लिखा।
हम्म
उन्हें ये होता है कि सारे ईमेल पढ़े, एक्नॉलेज किए, एक्सेप्ट किए, ओके, फिर आगे बोलेंगे हाँ भैया मैंने एक्सेप्ट कर लिया। That means ये होता है कि वो बिजनेस मैनेजर का रिक्वेस्ट रिक्वेस्ट आता है, वो आपको कंप्लीटली uh, एक एग्रीमेंट होता है कि आप अपनी सहमति से अगले पर्सन को अपने प्रॉपर प्रोफाइल का आप बिजनेस एक्सेस दे रहे हो।
हम्म
वो एग्रीमेंट आप एग्री हो जाओ, एग्रीमेंट जैसे एग्रीड करोगे, ओके करोगे, वो कंप्लीटली आपके बिजनेस मैनेजर का प्राइमरी ऑनर वो बन जाएगा।
ले लेगा।
प्राइमरी ऑनर बन गया, आपको लगा कि अच्छा मैंने तो एडमिन एक्सेस पेज रोल में जाके, लोगों के दिमाग में यही होता है कि मैं सेटिंग खोलूंगा, पेज रोल में जाऊंगा, एडमिन एक्सेस दूंगा, तब जाकर के मेरा पेज का एक्सेस जाएगा।
तो उसका
लेकिन ये गलत फहमी है। ये पेज जो बिजनेस मैनेजर होता है वहां से अगर आप बिजनेस रोल दे दिए, मीन्स आपने कंप्लीट अपने प्रोफाइल के साथ साथ और भी जुड़े पेज है उसका भी एक्सेस उसको दे दिए, फिर इजीली वो आपको रिमूव कर देगा और फिर आपको चार हजार डॉलर मिलता रहेगा। फिर आप मैसेज करते रहिए, सर मेरा पेज दे दो, मुझे पैसा नहीं चाहिए। अब बात करते हैं रिकवरी का।
वो रिकवर कैसे होगा?
देखिए रिकवरी में क्या होता है कि ये एक बहुत ही क्रिटिकल केस होता है, बहुत इजीली रिकवर नहीं होता है।
हम्म
कम से कम इसका जो इन्वेस्टिगेशन टाइम होता है वो नाइन्टी डेज का होता है।
हम्म
आप आप आपको completely as a Facebook support team को प्रॉपर आपको ईमेल दिखाना पड़ेगा, आप आपसे उसकी क्या बात हुई, चैटिंग क्या हुई है, वो सारा स्क्रीनशॉट देना पड़ेगा, गवर्नमेंट लीगल डॉक्यूमेंट देना पड़ेगा। आपको अपने आप को प्रूफ करना पड़ेगा कि नहीं मैं ही राइट ऑनर हूँ और मेरा ही फेसबुक था जो आगे वालों ने हैक कर दिया। ये सारी तहकीकात करने के बाद फेसबुक आपको हैंड ओवर कर देता है,
अच्छा, मतलब लास्टली वो दे देगा।
दे देगा, लेकिन हाँ टाइम लगता है इसमें।
अच्छा, मतलब अगर कोई आपसे ज्वाइन करना चाहे कि अब हम अपना जो सी एम एस है वो माही टेक से करवाएंगे, तो फिर वो कैसे ज्वाइन करेगा?
और जैसे हमारा वेबसाइट्स भी है, हम लोग हालांकि डिस्क्रिप्शन में आप लिंक दे दीजिएगा W W dot Mahitech C M S dot com.
हम्म उसका लिंक हम नीचे डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। हम्म हम्म
जैसे वहाँ पे वो डाले, चाहे आप गूगल पे डायरेक्ट माहीटेक सी एम एस डालेंगे तो कम्प्लीटली माहीटेक का phone number, email I D, WhatsApp number वो कम्प्लीटली वहाँ पे पॉपअप हो जाता है।
हम्म
चाहे आ, हमारे पास तो ऐसे ही रेफरेंसेस इतने सेलिब्रिटीज़ ही आ, बहुत सारे हैं कि उनके ही रेफरेंस से ही बहुत सारे लोग जुड़ जाते हैं, बाय कॉल ही जुड़ जाते हैं एंड बाय ईमेल भी लोग ईमेल भी करते हैं तो उसका भी रिस्पॉन्स हम लोग देते हैं।
हम्म हम्म
तो बहुत सारे ऑप्शंस हैं, वो डायरेक्ट कोऑर्डिनेट हो सकते हैं।
हम्म। चलिए, तो यहाँ पे हम बात कर रहे थे माही टेक प्राइवेट लिमिटेड के सुमित जी से, जो कि आपको बताएं कि किस तरीके से आप सोशल मीडिया का अगर इस्तेमाल करते हैं तो बच बचा के चल सकते हैं, और अगर बच बचा के नहीं चल सकते हैं तो सी एम एस ले सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आपका कि आपने इतना कीमती समय और इतना महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन हमको दिया ताकि लोगों को हम बता सकें।
एकदम thank you so much Rajan ji, मुझे भी बहुत अच्छा लगा और टेक्निकल इंटरव्यू दे करके मुझे भी बहुत खुशी हुई। बहुत बहुत धन्यवाद, thank you.